एलो प्यारे बच्चों वेलकम इन EBS क्लास प्यारे बच्चों आपका EBS क्लास के अंदर स्वागत है प्यारे बच्चों जैसे आपको पता है कि हम EBS के अंदर चेप्र नमबर टू दग्रेट हिमालियाज के बारे में पढ़ रहे हैं प्यारे बचों इससे पहले हमने fill in the blanks को पूरा किया था प्यारे बचों आज का अपना topic है right, true and false हमें बचों यह कुछ statement दी गई है हमें इन statements को पढ़ना है और यह decide करना है कि यह true और false है और प्यारे बचों इन books के अंदर अगर true है तो t और false है तो f का प्रियोग हम करेंगे ठीक है बचों तो पहला है बचो शिवालिक is the eastern most range of हिमालियाज प्यारे बचों क्या सिवालिक इस्टरन most का मतलब होचा है बचों सबसे पूरु में फैली हुई हिमालिया की range है याद करने की कोशिश करो बचों कि मैंने chapter के अंदर बताया था कि सिवालिक है वह कैसी range है southern most range है हिमालियाज की ठेक है बचों तो यह statement क्या हुजाएगी false क्य हिमालियाज range has many valleys or passes याद करने की कोशिश करो बचों क्या यह सही है yes true नेक्स्ट बचो मनसूरी और दार्जलींग लाइज इन दा सिवालिक रेंज क्या मनसूरी और दार्जलींग सिवालिक रेंज के अंदर हैं याद करने की कोशिस करो बच्वों नहीं यह किसके अंदर है बच्वों हिमालिया हिमाचल रेंज के अंदर है तो बच्वों यह सिव from यमनोतरी क्या बचों यह statement सही है yes this statement is true India's highest peak is कंचन जंगा क्या भारत की सबसे उंची चोटी कंचन जंगा है याद करने की कोशिश करो बचों मैंने क्या बताय था कि भारत की सबसे उंची चोटी है k2 तो प्यारे बचों यह statement क्या हो जाएगी false प्यारे बचों उमीद है कि आज का अपना topic true and false आपको समझ में आया है thank you बचो thank you for watching this video